जय श्री श्याम दो आप सभी को ये देखो, ये मैंने बनाया है पिज़्ज़ा इस साइड से। ये देखिए, ये मैं इसको डालूँगी ओटीजी में, ये। सबसे पहले मैंने लिए प्याज और प्याज को मैंने चॉप, ये देखो कितनी मेरी आँखें जली ना प्याज से। और फिर अब मैंने प्याज को चॉप कर के रख दिया था लंबा लंबा। और ये मैंने जनता रेस्टोरेंट गई थी ना, मैंने वीडियो बनाया था, अगर नहीं देखा तो देख लीजिए। वहाँ से मैं ये दो लेके आई हूँ बेस, ये बहुत अच्छे थे ये बेस। इन बेस को मैंने खोल लिया और इस बेस पे मैं ये लगाऊंगी सॉस। ये देखो वैसे कि पिज़्ज़ा टॉपिंग है, ये टॉपिंग लगाऊंगी मैं, फिर टॉपिंग भी लगाऊंगी और इसके साथ ही पिज़्ज़ा एंड पास्ता सॉस भी लगाऊंगी। तंदूरी सॉस भी लगाई थी मैंने, बट उसकी मैंने वीडियो लगाना भूल गई थी। बहुत ही टेस्टी बनेगा, आप भी ट्राई कीजिएगा ज़रूर। ये देखो, ये मैं ये नाइफ़ से इसको कर लूँगी स्प्रेड, जैसी रिक्वायरमेंट होगी उस अकॉर्डिंग लगाती रहूँगी। आप भी जितनी आपको ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा लगा सकते हो, कम पसंद है तो कम लगा सकते हो। ये मैंने दोनों वो सॉस और ये पिज़्ज़ा टॉपिंग और ये सॉस लगा दी और इनको स्प्रेड कर लिया अच्छे से। आप भी आप भी एक बार घर पे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। अगर आप लड्डू गोपाल के लिए बना रहे हैं तो आप सॉस घर पे ही बनाना टमाटर की। ये देखो, उसमें प्याज और मत डालना, उसमें आप टमाटर ही डालना, स्वीट कॉर्न डालना, मटर डालना। अभी तो मैं प्याज डाल रही हूँ, ये मैंने चॉप करके रखे थे जो। अच्छे से प्याज इसको लंबे लंबे काट के डाल दिए। अब मैं स्वीट कॉर्न डाल रही हूँ। बहुत अच्छा टेस्ट आता है स्वीट कॉर्न का भी। बहुत इजी है, बन जाता है ये, दो पाँच मिनट में बन जाता है। मतलब प्रिपरेशन फाइव मिनट्स में हो जाती है, फिर टेन मिनट में ये ओटीजी में लेगा, फिर ये फिफ्टीन मिनट्स में बन जाता है आराम से। ये देखो, ये मैं अमूल की चीज़ डाल रही हूँ इसके अंदर, आप भी डाल सकते हो। ये मोज़रेला चीज़ है, इसके चीज़ को स्प्रेड करूँगी अच्छे से सब साइड से। ये क्या है, फ्रीज फ्रोज़न में रखी हुई थी तो ये जम गई, इसलिए मैंने इसको ऐसे हाथ से कर ली। बहुत ही बहुत ही टेस्टी बनेगा। आप भी इस तरह से, ये देखो ये रेडी है। आप इसमें और भी वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हो। ये देखो, ये मैं इसमें ओटीजी में डाल दी टेन मिनट्स के लिए टू हंड्रेड डिग्री पे, सिर्फ ऊपर की आंच लगाई है मैंने। ये देखिए, मैं बहुत खुश हो रही हूँ पिज़्ज़ा <laughs> वेट नहीं हो रहा मेरे से। ये देखिए, ये दूसरा भी तैयार कर लिया मैंने। ये देखिए तैयार है, टन आ गया बाहर। ये देखिए, ये मैंने दूसरा डाल दिया इसके अंदर, ये भी टेन मिनट के लिए वन एटी डिग्री पे ओटीजी में। अब ये है सीजनिंग, इसको साइड से थोड़ा सा अवॉइड करते हुए इसके अंदर सीजनिंग डाल दी और चिली फ्लेक्स डाल दिया, ऑर्गेनो डाल के। बहुत बहुत टेस्टी। आप इसके अंदर शिमला मिर्च कोई भी वेजिटेबल डाल सकते हो जो आपको पसंद थी। मेरे पास तो यही अवेलेबल थी तो मैंने यही डाल ली अभी। ये देखिए, ये सीजनिंग डाल दी मैंने इसके अंदर। वाह, ये ये देखिए, आप भी बना सकते हैं ऐसे पिज़्ज़ा अपने घर पे। ये सा ये देखिए, इसको कट करा और हमने मज़े लिए इसके। Like share subscribe my channel. Thank you. ये देखिए, अब मेरा नंबर आ गया है खाने का। इसको थोड़ा सा साइड से अवॉइड कीजिएगा। बहुत टेस्टी और बहुत यमी है। इसको थोड़ा छोटा भी काट सकते थे। Thank you. Har Har Mahadev.